हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने चैनल नेक्स्ट क्लासेज में। आज मैं आपको MechanicsofSolid का चैप्टर स्टार्ट करने जा रहा हूँ और ये MechanicsofSolid, अ, मैकेनिकल ब्रांच में भी आता है और सिविल ब्रांच में भी आता है। स्ट्रक्चरल मैकेनिक्स के नाम से ये सिविल ब्रांच में पढ़ा जाता है और मैकेनिकल में MechanicsofSolid के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो MechanicsofSolid, अ, का बुक स्टार्ट करने से पहले, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम लोग इसके बारे में, सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे कि MechanicsofSolid में कौन-कौन सा चैप्टर है और उसका क्या-क्या रेटिंग है, यानी कि एग्जाम में कितने मार्क्स का उस चैप्टर से आता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस, इस ताज़ा तरीन, अ, बुक को। इसमें कौन-कौन से चैप्टर है इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। ठीक है, आज MechanicsofSolid, MechanicsofSolid, ठीक है, इसमें जो फर्स्ट चैप्टर होता है ये होता है इंट्रोडक्शन टू मटेरियल प्रॉपर्टीज। ठीक है ना, इंट्रोडक्शन टू मटेरियल प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टी के बारे में, जो भी मटेरियल है उनके बारे में, अ, ज्ञान लेना बहुत ही आवश्यक है। क्या है, क्योंकि जो भी सॉलिड वस्तु है वो किस चीज़ की बनती है, क्या चीज़ें उसकी मटेरियल क्या-क्या लगती है, इसके बारे में जानना बहुत, अ, आवश्यक है। ठीक है, नेसेसरी है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं यहाँ पर, अ, क्या है ये introduction to material properties. Introduction to material properties, ठीक है। सेकंड आपका चैप्टर है स्ट्रेस एंड स्ट्रेन। क्या है? स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, ठीक है ना। स्ट्रेस प्रतिबल और विकृति, स्ट्रेन मीन्स विकृति। चलिए थर्ड चैप्टर जो है आपका shear force and bending moment, shear force and bending moment, ठीक है। Shear force and bending moment पर मेरा एक दो लेक्चर, अ, मैंने दिया है, यूट्यूब पर आप चेक करेंगे, ठीक है, MechanicsofSolid के नाम से, तो आपको मिल जाएगा, एक दो लेक्चर का है आसपास, ठीक है। तो, अ, मैं, अ, फर्स्ट चैप्टर से मैं शुरू करने वाला हूँ, अ, इस नया सेशन में। तो shear force and bending moment का डायग्राम भी बनाना होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। Shear force and bending moment का जो रेटिंग है वो एग्ज़ाम की दृष्टि से हमेशा फिक्स है, पाँच नंबर का क्वेश्चन इस shear force and bending moment से बनता है लगातार, और इंट्रोडक्शन टू मटेरियल प्रॉपर्टी से भी बनता है चांस, और स्ट्रेस एंड स्ट्रेन से एक क्वेश्चन आता है। तीनों को सेम रेटिंग दी जाएगी, ठीक है। फोर्थ चैप्टर क्या है? फोर्थ चैप्टर है थ्योरी ऑफ सिंपल बेंडिंग। क्या है? थ्योरी ऑफ सिंपल बेंडिंग, ठीक है। M by I equal to F by Y equal to E by R, यही फार्मूला इसमें प्रूव किया जाएगा थ्योरी ऑफ सिंपल बेंडिंग में, ठीक है। अ, इसके बाद है स्ट्रेन एनर्जी, फिफ्थ चैप्टर है आपका स्ट्रेन एनर्जी, ठीक है, विकृति ऊर्जा। इसके बाद छठवां चैप्टर है आपका, अ, टॉर्सन है, ठीक है। छठवां चैप्टर है आपका टॉर्सन है। इसमें, अ, टॉर्सन चैप्टर है, ये शाफ्ट का टॉर्सन, अ, मरोड़, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगी टॉर्सन चैप्टर में, ठीक है। अ, सातवां चैप्टर है आपका, अ, slopes and deflection of beams, slope and deflection of beam. आठवां चैप्टर है आपका, अ, column and struts, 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 column and struts, ठीक है। नौवां चैप्टर है आपका thin cylinder and spherical shells. नौवां चैप्टर है thin cylinder and spherical shells, लिख देता हूँ यहाँ पे। नौवां चैप्टर है आपका, अ, thin cylinder and spherical shells, shells S H E double L S, ठीक है। ये आपके नौ चैप्टर है। नौ चैप्टर अपने आप में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एक सिलेबस माना जाता है, और ये mechanicsofsolid, अ, S S C J E में भी आता है, इससे, अ, weightage दिया जाता है mechanicsofsolid का, और, अ, ये सिविल में भी स्ट्रक्चरल मैकेनिक्स के नाम से जाना जाता है। तो ये रहा आपका चैप्टर, और इसमें से आपको अच्छे मार्क्स प्राप्त होंगे अगर आप ये जो है सिंपल सा और कोई भी इसमें हार्ड चैप्टर नहीं है, ठीक है। जिस, जिसको मैथ्स आती होंगी, जिसको पहले से फिजिक्स आती होगी, उसके लिए बहुत ही आसान सा चैप्टर है। सिर्फ लॉजिकल है, लॉजिक क्वेश्चन है, इसमें बहुत सारी चीज़ें। Introduction to material properties, stress and strain है। स्ट्रेस एंड स्ट्रेन आपको एलेवेंथ में पढ़ाया गया होगा, एलेवेंथ में फिजिक्स में पढ़ाया गया होगा। Shear force and bending moment ये नया लग रहा है। थ्योरी ऑफ सिंपल बेंडिंग ये भी नया है। और स्ट्रेन एनर्जी, स्ट्रेन एनर्जी में कुछ आपको पढ़ाया गया होगा एलेवेंथ में। Torsion, thin cylinder and spherical shells and slope and deflection, ठीक है, of beam, column and struts. बहुत सा बेसिक सा ये बुक का सिलेबस है और बहुत ही आसान है, पढ़ने वालों के लिए बहुत ही आसान है। आप चाहो तो इसे 25 दिन में, 20 से 25 दिन में इस बुक को ख़त्म कर सकते हो, आपके पास एबिलिटी है तो। समझ में आया? और आपको पढ़ना ही पड़ेगा। ये मत समझो डिप्लोमा वाले हो तो ये मत समझो कि आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा, आपको पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि इस समय आप देख रहे हो कि ढाई से तीन लाख, तीन लाख, ढाई से तीन लाख हर साल स्टूडेंट क्या होते हैं, डिप्लोमा में क्या करते हैं, एडमिशन लेते हैं, और उसमें से मात्र पाँच से दस हज़ार बच्चे जो होते हैं अच्छे पोजीशन पर जाते हैं, जिसका कैंपस सिलेक्शन होता है, अच्छे पोजीशन पर जाते हैं, एक अच्छी खासी सैलरी पाते हैं, ठीक है। नहीं तो दस बारह हज़ार की सैलरी अगर आपको लेना है तो आप मत पढ़ो, यही है आपके पास सिलेबस। तो चलिए बस इसके बारे में मुझे बताना था इस वीडियो में, और ये सिलेबस है आपका, आप लोग ध्यान दीजिएगा। इस चैप्टर के कोई भी बुक उठाइए तो ये चैप्टर जरूर पढ़ें, ये सारे चैप्टर, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में इंट्रोडक्शन टू मटेरियल प्रॉपर्टीज में, ठीक है, एक नए चैप्टर में। ये आपका नए चैप्टर मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं बताऊंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।